हाय एवरीवन, next JS के इस पार्ट में हम लोग Nested Routing के बारे में बात करने वाले हैं और लास्ट के दो पार्ट्स के अंदर हम लोगों ने बेसिक राउटिंग के बारे में डिस्कस करा था। अगर आपने वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो देख लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर, के अंदर मिल जाएगा इस प्लेलिस्ट के साथ में, राइट। Because एक बार अगर आप बेसिक राउटिंग समझ लोगे तो Nested Routing समझना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। पहला क्वेश्चन आप मेरे से ये पूछ सकते हो, Nested Routing होती क्या है, इसका आंसर दूंगा। उसके बाद में Nested Routing बनाएंगे, स्क्रीन्स के बीच में नेविगेट करेंगे, यानी कि मूव करके देखेंगे एक स्क्रीन से दूसरी स्क्रीन के बीच में Nested Routing के साथ में। और इस टॉपिक के हिसाब से दो क्वेश्चन बनते हैं इंटरव्यूज के लिए। पहला क्वेश्चन, Nested Routing क्या होती है। सेकंड क्वेश्चन, Nested Routing के लिए हम लोग क्या पैटर्न यूज करते हैं। दोनों का आंसर आपको इस video के अंदर मिल जाएगा। ऑलराइट, पहले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, Nested Routing होती क्या है। थ्योरी समझाने से पहले मैं आपको प्रैक्टिकली समझाने की कोशिश करता हूं। देखो इन दोनों को देखो, ये हमारी होती है नॉर्मल राउटिंग और ये होता है हमारे पास Nested Routing. जब हम लोग डायरेक्टली पेज बना देते हैं ना, home page, about us page, login, profile setting page, तो ये हमारी एक नॉर्मल राउटिंग होती है। बट जब एक पेज के अंदर एक और पेज बनता है, बनता है हमारा, तो उसको हम लोग बोलते हैं Nested Routing. जैसे कि होम हमारा सिंगल पेज है, इसके बाद में अबाउट पेज है, तो अबाउट के अंदर फिर से दो पेजेस हैं, एक है अबाउट स्टूडेंट, दूसरा है अबाउट कॉलेज। तो यहां पे एक Nested Routing हो गई, यानी कि राउटिंग के अंदर राउटिंग हो गई। ऑल राइट, अब देखो यहां पे आते हैं हम लोग, यहां पे हमारा अभी के लिए रूट पेज है। अगर मैं यहां पे करता हूं अबाउट, राइट, यहाँ पे अबाउट लिखता हूं तो हमारे पास अबाउट वाला पेज आएगा। अगर इसके अंदर यहाँ पे राउट के बाद स्लैश लगाने के बाद में एक और पेज हो, जैसे कि अबाउट कॉलेज या फिर कुछ और, तो वो हमारी Nested Routing बन जाएगी। अभी के लिए यहाँ पे इसको एक्सेस करने की कोशिश करोगे तो एक्सेस नहीं होगा because हमने पेज नहीं बना रखा, राइट। बट Nested Routing यही होती है जब एक पेज के अंदर आपके पास एक और पेज होता है। ऑल राइट, सो अब हम लोग क्या करने वाले हैं, अबाउट वाला पेज और लॉगिन वाला पेज हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर बना लिया था, आपको ध्यान होगा, राइट। तभी मैं आपको कह रहा हूं कि लास्ट वाली वीडियोस देख लेना, उसी को हम लोग आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। सो, अब हम लोग क्या करेंगे, about student and about college, ये दो पेज बनाएंगे नेस्टेड वाले। यहाँ पे अबाउट वाला तो बना हुआ है इस तरीके से, आप देख सकते हो, इसके ऊपर क्लिक करता हूं तो अबाउट पेज यहाँ पे आ गया। सो, यहाँ पे हम लोग एक नेस्टेड पेज कैसे बना सकते हैं, अबाउट कॉलेज वाला, अबाउट स्टूडेंट वाला, और अगर हमारे पास यहाँ पे लॉगिन वाला है इस तरीके से, तो हम लोग यहाँ पे about login, login for student and login for teachers, ये कैसे बना सकते हैं इस पार्ट में आपको पता चल जाएगा। तो Nested Routing यहाँ पे कवर हो जाएगी। अब अगर बात करी जाए कि पैटर्न कैसे बनता है, तो देखो जब एक नॉर्मल राउटिंग करते हैं ना, तो क्या होता है, हमारा लोकल होस्ट का पाथ होता है, या फिर आपका, आप कह सकते हो डोमेन नेम का पाथ होता है। जब आप इस साइट को लाइव करोगे तो उसके बाद में पेज का नाम, जैसे कि अबाउट। अब इसके लिए हम लोग क्या फाइल एंड फोल्डर बनाते हैं, एसआरसी वाले फोल्डर के अंदर अबाउट और उसके बाद में पेज डॉट जेएस, इस तरीके से बनाते हैं, राइट। अगर आप यहाँ पे आके देखोगे तो हम लोगों ने यहाँ पे एक अबाउट वाली फोल्डर बनाया था, उसके अंदर पेज डॉट जेएस बनाया था। तो ये हमारी एक नॉर्मल राउटिंग थी। Nested Routing के अंदर क्या करेंगे, अबाउट वाला फोल्डर बनाएंगे, उसके अंदर एक और अबाउट कॉलेज वाला फोल्डर बनेगा। तो उसके बाद में जो अबाउट वाला फोल्डर बनाएगा वो अबाउट वाली राउटिंग दिखाएगा, और अबाउट कॉलेज वाला जो फोल्डर रहेगा वो हमारी Nested Routing बना देगा, और उसके अंदर हम लोग क्या बना देंगे, पेज डॉट जे एस। इसी तरीके से अबाउट स्टूडेंट के लिए भी अबाउट वाला फोल्डर, उसके अंदर एक और फोल्डर बनाएंगे अबाउट स्टूडेंट, और उसके बाद में पेज डॉट जे एस। अभी मैं आपको करके दिखाऊंगा। एक क्वेश्चन मेरे से किसी ने पूछा था कमेंट सेक्शन के अंदर कि ये जो हम लोग पेजेस बना रहे हैं ना, लास्ट वाले पार्ट के अंदर हम लोगों ने पेज डॉट जे एस बनाया था अबाउट वाले फोल्डर के अंदर और लॉगिन के अंदर, इनको हम लोग कहीं इंपोर्ट क्यों नहीं कर रहे हैं? जैसा कि हम लोग React JS के अंदर इंपोर्ट करते हैं, एंगुलर के अंदर इंपोर्ट करते हैं, तो यहाँ पे इंपोर्ट क्यों नहीं करते हैं? इसका रीजन ये है कि Next.js के अंदर जो राउटिंग होती है वो फाइल सिस्टम बेस्ड होती है। इस पैटर्न के अंदर अगर आप फोल्डर बनाओगे ना तो ऑटोमेटिकली इंपोर्ट हो जाते हैं, हमें इंपोर्ट करने की कहीं भी जरूरत नहीं पड़ती है। ऑल राइट, ठीक है। अब हम लोग हमारा पहला पेज बनाते हैं जो कि होगा अबाउट वाले फोल्डर के अंदर अबाउट स्टूडेंट। ठीक है, तो कैसे बनेगा आप देखो, हमारे पास अबाउट वाला फोल्डर बना हुआ है, यहाँ पे पेज डॉट जे एस भी है। इसके अंदर मैं एक और फोल्डर बनाता हूँ, इसका मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ अबाउट स्टूडेंट, राइट। और इसके अंदर मैं एक और पेज बनाऊंगा, बाद में फाइल बनाऊंगा जिसका नाम हमेशा के लिए डेफिनेटली सेम ही रहेगा, पेज डॉट जे एस। ठीक है, अब इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, एक कॉन्स्ट ले लो, इसका नाम रख लो लेट्स से कुछ भी नाम रख सकते हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि आप यहाँ पे अबाउट स्टूडेंट ही रखो, जो भी आपको ठीक लगे वो रख सकते हो, अबाउट स्टूडेंट। और सॉरी, इसका जो फर्स्ट लेटर होगा वो कैपिटल होगा, राइट, because component का जो हमेशा फर्स्ट लेटर होता है वो कैपिटल ही होता है। और यहाँ पे मैं इसको रिटर्न कर देता हूँ। रिटर्न के अंदर एक अगर आप चाहो तो एक डिव ले सकते हो और उसके अंदर एक एच वन टैग ले सकते हो। ठीक है, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ about page for student, all right. और इसको हमें एक्सपोर्ट भी करना है, तो यहाँ पे करोगे एक्सपोर्ट डिफॉल्ट और पेज का नाम अबाउट स्टूडेंट। ठीक है, कूल, दैट्स ऑल, और कुछ भी नहीं करना। अब आप यहाँ पे आओ, यहाँ पे देखो अबाउट लिखूंगा, अबाउट चल गया, और उसके बाद में लगा दो अबाउट स्टूडेंट, और आप यहाँ पे देख सकते हो पेज अबाउट स्टूडेंट। यहाँ पे इसको थोड़ा ठीक कर देता हूँ। ऑलराइट, सो इस तरीके से हमारा एक पेज बन गया। अब देखो इसके अंदर क्या पाता गया, अबाउट एंड अबाउट स्टूडेंट। तो एक बार के लिए यहाँ पे पैटर्न फिर से देख लो क्या बनेगा। अबाउट वाला पहले फोल्डर रहेगा जो हमारा नॉर्मल राउटिंग के लिए रहेगा, बेसिक राउटिंग। नेस्टेड के लिए एक और हम लोगों ने इसके अंदर फोल्डर बनाया और उसके अंदर पेज डॉट जे एस बनाया। ठीक है, इजी है। इसी तरीके से हम लोग यहाँ पे एक और बनाते हैं, जैसे अबाउट स्टूडेंट बनाया। अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे बने अबाउट कॉलेज, राइट। तो मैं इसके लिए भी क्या करूंगा, सबसे पहले एक अलग से फोल्डर बनाऊंगा। यहाँ पे आता हूँ, इसके लिए एक फोल्डर बनाता हूँ अबाउट कॉलेज, और इसके अंदर में क्या बनाना पड़ेगा, अब एक फाइल बनानी पड़ेगी, और फाइल का नेम हमेशा क्या होता है, page dot J S. Simple. Time save करने के लिए इसको कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे नाम चेंज कर, इवन इस नाम से फर्क नहीं पड़ रहा, कुछ भी नाम रख सकते हैं इस कंपोनेंट का, बट अच्छा लगेगा हम लोग अगर सही नाम रखेंगे तो, राइट। और इसको मैं यहाँ से इंपोर्ट भी कर देता हूँ अबाउट कॉलेज, ठीक है। अब कुछ भी इंपोर्ट कहीं कुछ नहीं करना, बस यहाँ पे आओ और यहाँ पे लिखो अबाउट कॉलेज। अच्छा, यहाँ पे मैंने टेक्स्ट चेंज नहीं करा, ठीक है, यहाँ पे कर देता हूँ, सेव करता हूँ और यहाँ पे टेक्स्ट अपने आप भी चेंज हो गया, ठीक है। About student and about college, perfect. अब मैं चाहता हूं कि यहाँ पे अबाउट वाले पेज से ना इनके लिए लिंक बने, या फिर इनके लिए एक क्या कहते हैं हम लोग, एक राउटिंग बने, तो वो कैसे बना सकते हैं जी मैं आपको दिखाता हूं। तो सबसे पहले यहाँ पे लिंक बना लेते हैं, और जो हमारा हम लोग लॉगिन वाला बनाएंगे उसके अंदर हम लोग नेविगेशन बना लेंगे, ठीक है। सो मैं आता हूँ यहाँ पे अबाउट वाले पेज के अंदर, ये हमारा अबाउट वाला पेज है, तो इसके अंदर मैं सेम इसी तरीके से एक लिंक बना देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे बी आर टैग लगा देता हूँ ताकि थोड़ा सा स्पेस बना रहे, राइट। और यहाँ पे लिंक, आपको पता है कि लिंक अपने आप इंपोर्ट हो जाएगा। यहाँ पे लिंक इंपोर्ट हो गया, और यहाँ पे एच आर ई एफ करेंगे और यहाँ पे क्या पाथ देंगे हम लोग, हमें पूरा पाथ देना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखोगे about about college, right, and इसको हम लोग बंद करेंगे और यहाँ पे लिख देंगे go to about college page, ठीक है। सेव करते हैं, अब देखते हैं कि हम लोग जा पा रहे हैं कि नहीं जा पा रहे हैं। इस पर क्लिक करूंगा तो ये देखो अबाउट कॉलेज वाले पेज के ऊपर हमें लेके आ गया। सेम इसी तरीके से यहाँ पे मैं वी करता हूँ और यहाँ पे कर दूंगा अबाउट स्टूडेंट, और यहाँ पे कर देंगे हम लोग स्टूडेंट पेज, ठीक है। वापस आते हैं हम लोग यहाँ पे, इसको एक बार के लिए, अच्छा यहाँ पे इन दोनों के बीच में कुछ बी आर टैग नहीं है ना, इसलिए तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ दो बी आर टैग लगा देता हूँ, सेव करूंगा। अब देखो, अब मैं जैसे स्टूडेंट वाले पेज के ऊपर जाऊंगा स्टूडेंट के ऊपर चला गया, यहाँ से अबाउट कॉलेज वाले के ऊपर जाऊंगा तो कॉलेज वाले के ऊपर चला गया, परफेक्ट। तो यहाँ से हम लोगों ने लिंक्स लगा लिए थे और इस तरीके के हम लोग जो ये लॉगिन वाला है ना, इसके अंदर दो नेस्टेड राउट बना के बटन के क्लिक के ऊपर उनको आगे लेके जाएंगे, ठीक है। ओके, सो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सबसे पहले इसके अंदर फोल्डर बनाता हूँ जिसका नाम क्या रहेगा, लेट्स से कि लॉगिन स्टूडेंट, ठीक है। कुछ भी नाम रख सकते हो, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि इसी नाम का रखोगे, बट जो भी नाम आप यहाँ पे रखोगे उसी से वो वाला हमारा राउट एक्सेस होगा, ठीक है। अब इसके अंदर हम लोग इसके बाद में क्या करेंगे, एक फाइल बनाएंगे और फाइल का नाम हमेशा रहेगा पेज डॉट जे एस, ठीक है। तो ताकि मेरा काम फटाफट से हो पाए मैं कॉपी कर लूंगा कोड को। हाँ, इस वाले कोड को मैं कॉपी कर लेता हूँ, इनको यहाँ से हटा भी देता हूँ ताकि फालतू फालतू पेज से आप देखे कंफ्यूज ना हो, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, इसका मैं यहाँ पे नाम रख देता हूँ लॉगिन स्टूडेंट, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, लॉगिन पेज फॉर स्टूडेंट, ठीक है। और यहाँ पे इसको हम लोग इंपोर्ट भी कर लेंगे, परफेक्ट। अब यहाँ पे चल के देखते हैं कि क्या हम लोग इसको एक्सेस पर कर पा रहे हैं। यहाँ पे करता हूँ लॉगिन, ये तो हमारे पास पहले एक्सेस हो रहा है। अब यहाँ पे लिखूंगा लॉगिन स्टूडेंट और यहाँ पे हम लोग लॉगिन स्टूडेंट वाले पेज के ऊपर भी पहुंच गए, परफेक्ट। अब एक लॉगिन टीचर का भी बना लेते हैं इसी तरीके से राउट। तो एक फोल्डर बनाना पड़ेगा जिसका नाम क्या होगा, लॉगिन टीचर, ठीक है। एंड इसके अंदर हमारी किस नाम से फाइल रहेगी ये आपको पता है, मैं बहुत बार बता चुका हूं, page dot J S, alright. अच्छा, ये स्टूडेंट वाला ही आ गया, सॉरी, इसके अंदर बनानी थी फाइल। अब ये करता हूँ पेज डॉट जे एस और फटाफट से हम लोग काम करने के लिए इसको हम लोग कोड में पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे कर देते हैं लॉगिन टीचर, पेस्ट कर दिया, यहाँ पे इक्वल टू वाला साइन चला गया और यहाँ पे लिख देता हूँ टीचर। सेव करेंगे, यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे लिख देता हूँ लॉगिन टीचर और ये वाला टीचर वाला पेज भी आ गया। और अब हम लोग क्या करने वाले हैं, जो हमारा लॉगिन वाला पेज है इससे दो बटन बनाने वाले हैं। आ, बटन के ऊपर हम लोग रीडायरेक्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले बटन लूंगा, यहाँ पे लिखूंगा go to student login page, ठीक है। एंड सिमिलरली यहाँ पे मैं एक और पेस्ट करूंगा go to teacher login page, ठीक है। तो अब देखते हैं हमारे पास क्या बटन्स आ गए हैं सारे के सारे लॉगिन वाले के ऊपर। ये बटन्स आ गए, इनके बीच में ना मुझे थोड़ा बी आर टैग लगाने पड़ेंगे ताकि थोड़ा सा यहाँ पे स्पेस बने। इवन लास्ट वाले पार्ट के अंदर मैंने आपको बताया था आप बी आर टैग ना यूज करके सी एस एस यूज करना, वो आपके लिए बेटर रहेगी, ठीक है। एक एक और लगा दो यार, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस और बन जाएगा, अब दो दो का स्पेस आ जाएगा, ठीक है। ओके, सो जैसे हम लोग इस पर क्लिक करते हैं, अभी के लिए कुछ एक्शन नहीं है, अब हमें एक्शन यहाँ पे बनाने हैं। पहली चीज हमें यहाँ से इंपोर्ट करना पड़ेगा यूज राउटर हुक, ठीक है। तो मैं सबसे पहले इसको इंपोर्ट करता हूँ, const router equal to यूज राउटर, और देखो यूज राउटर दो जगह से इंपोर्ट हो रहा है। यहाँ पे देखो आप, एक हो रहा है राउटर से, एक हो रहा है नेविगेशन से। आपको कहाँ से यूज करना है, नेविगेशन से इंपोर्ट करना है इसको, ठीक है। और जब भी आप राउटर यूज करते हो, हुक्स यूज करते हो या फिर स्टेट यूज करते हो, क्या करना पड़ता है आपको, यूज क्लाइंट। इसको हम लोगों ने यहाँ पे सेव कर लिया, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, बाय डिफॉल्ट इसमें कुछ वैल्यू नहीं आएगी, इस तरीके से रखेंगे। अब इसके क्लिक के ऊपर ऑन क्लिक इवेंट लेते हैं, ऑन क्लिक, और ऑन क्लिक के ऊपर हम लोग यहाँ पे एक एरो फंक्शन बना के लिखेंगे राउटर डॉट पुश, और इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, जिस भी राउटर के ऊपर हमें जाना है वो वाला route login slash login student save करते हैं। यहाँ पे चलते हैं, स्टूडेंट के ऊपर लॉगिन पे जाते हैं और ये हमें यहाँ पे ले गया, परफेक्ट। इसी तरीके से ये वाला जो हमने एक फंक्शन है इसके ऊपर भी कॉल करेंगे इस तरीके से, ठीक है। और वापस आएंगे हम लोग यहाँ पे, अब गो टू टीचर, और अच्छा ये मैंने चेंज करना भूल गया, लॉगिन टीचर, सेव करेंगे, वापस आएंगे। अच्छा, और जैसे इस पर क्लिक, क्लिक करूंगा login to login page for teacher, ये भी आ गया, ठीक है। बट देखो इस तरीके से इसको यूज करना बेटर नहीं है, बिकॉज हमारे पास और भी राउट्स हो सकते हैं। बेटर ये कॉमन फंक्शन बना ले, वहां पे हम लोग इसके राउटर का नाम पे पास करें और तब वो कॉल हो, ठीक है। तो मैं यहाँ पे करता हूँ नेविगेट नाम से एक फंक्शन बना लेता हूँ, ठीक है। और इसके अंदर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, कॉन्स्ट ले लेता हूँ और इसके अंदर मैं यहाँ पे राउट को पुश करवाता हूँ। जो ये मैंने कोड लिखा हुआ है ये यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे लिखता हूँ राउटर डॉट पुश और इसके अंदर जो भी हमारा पाथ आएगा, ठीक है, ये वाला। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा स्लैश लॉगिन स्लैश जो भी हमारा ये पाथ रहेगा, बट ये जो पाथ रहेगा ना ये हम लोग डायनेमिक पास करेंगे। ये वाला फंक्शन मैं यहाँ से कॉल कर रहा हूँ अब इस तरीके से, ठीक है, नेविगेशन वाला, बिकॉज हमने खुद ने बनाया ना, तो हमने यहाँ से कॉल कर लिया। और यहाँ पे लॉगिन हमारे पास हम लोग वहीं रख लेंगे, बस कौन से वाले पेज के ऊपर जाना है इसको इस तरीके से हम लोग डिक्लेयर कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग ले लेंगे पेज और इसके बाद में हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं आ, पेज, इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से स्टूडेंट वाला पेज जाएगा जब ये लॉगिन होगा, तो थोड़ा मैं इसको फॉर्मेट कर देता हूँ, ठीक है। एंड उसके बाद में जब हम लोग टीचर वाले के ऊपर नेविगेट करेंगे तो ये नाम चला जाएगा पेज के अंदर और यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो हम लोगों ने कॉमन फंक्शन बना दिया, ठीक है। नाउ लेट्स सी ये काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। यहाँ पे आते हैं, सबसे पहले स्टूडेंट के ऊपर जाते हैं, परफेक्टली जा रहा है, और टीचर के ऊपर जाते हैं, ये भी परफेक्टली जा रहा है। ऑल राइट, That's all. Alright, यहाँ पे हम लोगों ने क्या क्या कवर कर लिया देख लेते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने Nested Routing क्या होती है मैंने आपको ये बताया, कैसे बनाते हैं, कैसे मूव करते हैं, इंटरव्यू क्वेश्चन इनका दोनों का आपको आंसर मिल गया होगा, बिकॉज होता क्या है ये मैं आपको बता चुका हूँ विद एग्जाम्पल, और ये रहा इनका पैटर्न। आप बता सकते हो कि फोल्डर नेम आएगा, उसके बाद में आ, पहले बेसिक राउटिंग वाला फोल्डर नेम, बाद में Nested Routing वाला फोल्डर नेम, और बाद में उसके अंदर पेज डॉट जेएस रहेगा। ऑलराइट, अगर आप लोग Next JS 11 या फिर कोई पुराना वर्जन की बात करते हो ट्वेल्व तक की शायद, तो ये वाला पैटर्न फॉलो नहीं होता था, तब वहाँ पे अलग पैटर्न फॉलो होता था। But next JS 13 and 13.4 जब से अपडेट आया उसके बाद में आप लोग इसी तरीके से राउटिंग यूज करते हो, right. So thanks so thank you so much for watching this video. कुछ क्वेश्चन है आप मुझसे मेरे से कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है, और प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलना। Thank you guys, thank you so much.